आज ये आप लोगों के लिए एक छोटा सा वीडियो गोट शेड के ऊपर कि गोट शेड हमारा किस तरह से होना चाहिए। और एक छोटी सी यूनिट के लिए अगर हम बात करें, हमने 10 या 20 एक 20 तो ज़्यादा हो जाएंगी इन दोनों सेक्शंस के लिए, बट 10 goats बहुत इजीली आ जाएंगी। और ये कंप्लीट सेटअप है 10 goats के लिए। और ये आप देख सकते हैं, एक शेड इस तरफ है और एक शेड दूसरी तरफ है, बीच में वॉकिंग एरिया है जहां आप बकरियों को दिन को खुला छोड़ सकते हो। और ये देखिए व्यूअर्स, आप हाइट देख सकते हैं इसकी, नीचे अंदर फ्लोरिंग करी गई है लकड़ियों की ताकि इसकी जो फीसिस हैं, टॉयलेट है, वो नीचे गिर जाए। और इस तरह से आप देखेंगे ये इन्होंने वुडन पैलेट्स लगा के रखे हैं ताकि जो फीसिस हैं, जो मींगने बकरी करती है, वो नीचे गिर जाएं। तो कितना सुंदर तरीके से ये बिल्कुल साइंटिफिक वे में फार्म बनाया गया है। इस फार्म के अंदर भी दो पार्टीशन किए गए हैं, आपको नज़र आ रहे होंगे। तीन बकरियां इधर आ जाएंगी, तीन बकरियां इजीली उधर आ जाएंगी। तो और ये देखिए खुरली, कितनी सुंदर खुरली इन्होंने बनाई है। ये जो वॉकिंग स्पेस है इसमें बंदा आराम से आके बाहर से घास डाल सकता है, जिसमें उसको कोई परेशानी नहीं होगी, ना जो बकरियां परेशान करेंगी। ये इन्होंने अभी इस पे ऊपर वुडन फ्लोरिंग करनी है, ये एज it is पड़ा हुआ है। तो ये वॉकिंग एरिया, ये इन हाउस रात के लिए। और ये देखेंगे कि इनके पास बकरी भी है और इसमें भी सेम डबल पार्टीशन इन्होंने करके रखा है। और ये देखिए, ये आपको जो फीसिस हैं वो नीचे गिर रही हैं और ऊपर एकदम नीट एंड क्लीन इनका फार्म है। तो व्यूअर्स, ये बहुत ही सुंदर फार्म इन्होंने बनाया है। तो इस तरह का स्ट्रक्चर अगर किसी ने 10 बकरियां रखनी हो या 15 बकरियां रखनी हो, बिल्कुल सब तरफ से खुला है। सर्दियों में इसको साइडों से तरपाल लगा के क्लोज़ किया जा सकता है। तो बहुत ही सुंदर तरह का एक फार्म बनाया है। तो अगर किसी को भी छोटी सी अगर यूनिट बनानी हो तो इस तरह का फार्म। और आप पीछे देखेंगे ये सारा सुपर नेपियर, और सुपर नेपियर, इस सुपर नेपियर की जो एज है वो 4 महीने है। 4 महीने बरसात शुरू होते ही लगाया गया था। आप देख सकते हैं इसकी परफॉर्मेंस कितनी बढ़िया है। तो अगर हम लोग अच्छा शेड का निर्माण करें, कॉस्टली नहीं हो बेशक, बट एक साइंटिफिक वे में फार्म हो और फॉडर की अवेलेबिलिटी हो, तो इन चीज़ों को, गोट फार्मिंग को बड़ा सक्सेसफुल बनाया जा सकता है। सो व्यूअर्स, आपको शेड ये कैसा लगा अपने कमेंट्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर टाइप करिएगा। Thank you watching, thank you very much for watching the video.